भाई साहब, सिर्फ लॉकडाउन खत्म हुआ है, कोरोना वायरस अब तक खत्म नहीं हुआ है और vaccine का भी अभी तक ढंग से पता नहीं चल रहा है। वैसे बिहार में तो मिल रही है।
जो हम इधर प्रॉमिस कर रहे हैं, बिहार में हर एक के लिए मुफ्त में vaccine मिल जाएगा।
ये <laughs> ये क्लिप आप फिर से एक बार देख लो। निर्मला ताई की बॉडी लैंग्वेज बिल्कुल किसी प्राइमरी स्कूल के प्रिंसिपल की तरह लग रही है। तेरे को मिलेगी, बैठ, तेरे को भी मिलेगी, बैठ जा, तेरे को नहीं मिलेगी। तू जो देख रहा है ना वीडियो, तेरे को नहीं मिलेगी।
Don't be an anti-national.
वैसे अपने चचा ने भी कहा है उनके वीडियो में, S M S, social distancing, mask, sanitizer आज भी हमें फॉलो करना है। आप खुद सुन लो।
दो गज की दूरी, समय समय पर साबुन से हाथ धुलना, मास्क लगाना, याद रखिए, जब तक दवाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं।
वैसे बिहार की इलेक्शन रैलीज में कुछ और ही सीन दिख रहा है। ऐसे लग रहा है सारी पार्टीज के कार्यकर्ता मिलके कोरोना वायरस को कुचल कुचल के मार देंगे।
बिल्कुल लगातार तस्वीरों के जरिए हम दर्शकों को बता रहे हैं कि आप बिल्कुल ना डरें, आपको बिल्कुल जरूरत नहीं है डरने की। ये देखिए कैसे लोगों का टेम्परेचर चेक किया जा रहा है, उनका तापमान देखा जा रहा है थर्मल स्क्रीनिंग के जरिए, उनको सैनिटाइजर दिया जा रहा है, वहां पानी और साबुन का भी इंतजाम है अगर आप हाथ धोना चाहें तो। बिल्कुल ना डरें, बिहार के लोगों के लिए ये उदाहरण है।
भाई साहब अब क्या कहे, India है और India में कारोबार ऐसे ही चलता है। वीडियो को लाइक कीजिए और एंड तक जरूर देखिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आज अपन इस वीडियो में coronavirus vaccine से जुड़े तीन न्यूज़ को डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहली न्यूज़ है Russian vaccine Sputnik V को लेके। इसके clinical trials जो कि अब तक बिल्कुल सही जा रहे थे, सारी प्रोसेस बिल्कुल स्मूथ चल रही थी, Phase 3 में इसके clinical trials चल रहे थे। दो दिन पहले अचानक इसके clinical trials रोक दिए गए। यार जब भी किसी vaccine के clinical trials रोक दिए जाते हैं ना तो हार्ट अटैक सा फील होता है, वो भी किडनी में। <laughs> बट इस बार कोई टेंशन वाली बात नहीं, vaccine से किसी की जान को कोई खतरा वतरा नहीं है, कोई किसी को बीमारी भी नहीं हुई है। ये बस एक टेक्निकली लगाई गई रोक है जो कि एक टेम्पररी फेज है, क्योंकि इस vaccine की ग्लोबल डिमांड बहुत ज़्यादा है और अब तक जितने भी बैचेस प्रोड्यूस हो रखे थे उनके सारे टेस्टिंग्स खत्म हो चुके हैं। अब नए बैचेस बनने वाले, तो जैसे ही नए बैचेस बनेंगे इसके clinical trials फिर से एक बार रिज्यूम हो जाएंगे, जो कि प्रोबेबली बोला जा रहा है 10 नवंबर के आसपास फिर से एक बार शुरू हो जाएंगे, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है।
सब अच्छा है।
दूसरा update आया है सीधे WHO की तरफ से। WHO ने पूरे world के लिए एक इंश्योरेंस प्लान लाया है, covid-19 इंश्योरेंस, ऐसे कुछ बोला जा रहा है इसको इन दिनों। तो बेसिकली ये इंश्योरेंस क्या होता है, जो गरीब कंट्रीज होते हैं ना, 92 कंट्रीज है, कुछ अफ्रीकन कंट्रीज है, कुछ साउथ एशियन कंट्रीज है, जो vaccine बनाना अफोर्ड नहीं कर सकती, उन्हें इंपोर्ट पे ही डिपेंड रहना पड़ता है vaccine के मामले में। तो ऐसी कंट्रीज़ को vaccine नेशनलिज्म से बचाने के लिए, यानी कि जो रिच कंट्रीज़ होती है, यूरोपियन कंट्रीज़, यूएस, जापान, जिन लोगों ने vaccine कंपनीज के साथ ऑलरेडी टाइप्स करके अपने अपने स्टॉक बुक कर रखे हैं, तो उन्होंने ये सारी चीज़ें अफोर्ड कर रखी है, तो vaccine बचेगी तभी जाके इन गरीब कंट्रीज़ को मिलेगी, राइट।
तो ये जो संस्थाएं होती है ना WHO की, WHO ने एक टूल बनाया है जिसका नाम है कोवैक्स। ये टूल सिर्फ WHO ने नहीं बनाया बल्कि कई सारी सामाजिक संस्थाएं जैसे कि बिल गेट्स फाउंडेशन या गावी, इन्होंने मिल के बनाया हुआ है। और ये सारी संस्थाएं मिलके इस कोवैक्स टूल से, यानी कि वैक्सीन एक्सेलरेटर टूल है, इसकी मदद से मेक श्योर करती है कि ये जो गरीब कंट्रीज है इन तक वैक्सीन का इनफ सप्लाई पहुंचा जाए। अगर इन सारी सामाजिक संस्थाओं ने मिलके इतने अच्छे काम किए तो ये इनिशिएटिव भी उन्होंने ही लाया है, तो कुछ सोच के ही लाया होगा। तो बेसिकली मुझे ये पर्सनली WHO का अटेम्प्ट बिल्कुल जेन्युइन अटेम्प्ट लग रहा है। अरे इंश्योरेंस में क्या कवर होता है वो तो नहीं बताया। देखो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है चीज़ें समझने के लिए। वैक्सीन से साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं, ये एक प्रोबेबिलिटी होती है। कितनी भी चाहे सेफ बनाओ, देखो हम लोग ने एक गलती की है कि इस प्रोसेस को एक्सेलरेट तो किया है, तो प्रोबेबिलिटी है हज़ारों में किसी ना किसी को इसकी साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो उन साइड इफेक्ट्स के बाद ऐसे गरीब देशों को कॉम्पेंसेट कौन करेगा? जिन पेशेंट्स को बीमारियां हो चुकी है वैक्सीन से, उनको कॉम्पेंसेट कौन करेगा, राइट? तो इसी इंश्योरेंस के अंडर ये सारे कॉम्पेंसेशंस कवर हो जाएंगे। तो बेसिकली मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये इसे अच्छा प्रोजेक्ट बोला जाए या गलत प्रोजेक्ट बोला जाए। मतलब वैक्सीन से साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं, ऐसी भी प्रोबेबिलिटी है, और साइड इफेक्ट हो गए तो वो कवर भी हो रहे हैं, ये भी अच्छी बात है।
अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या?
आपके क्या ख्याल है कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए। हम तो बस दुआ कर सकते हैं कि आरोग्य सेतु की तरह ये एक यूजलेस प्रोजेक्ट ना बन जाए।
ये झूठ है, झूठ है, झूठ है।
खैर मूव करते हैं तीसरे अपडेट की तरफ से। तो तीसरा अपडेट बहुत ही इंटरेस्टिंग है रिगार्डिंग वैक्सीन फॉर्मुलेशन। अब जो वैक्सीन बन रही है ना दुनिया में, उनके इमरजेंसी अप्रूवल्स को लेके बात चल रही है। ये वैक्सीन सारी एकदम रश में बनाई गई वैक्सीन है, तो ऐसे बोला जा रहा है कि इसकी एफिशिएंसी ज़्यादा से ज़्यादा फिफ्टी परसेंट के आसपास रहेगी। ऐसे एक्सपेक्ट करके जा रहे हैं कि सेवेंटी फाइव परसेंट तक ये काम कर जाए, लेकिन साइंटिस्ट लोग बोल रहे हैं कि खींच खाच के कैसे भी फिफ्टी परसेंट टू सिक्सटी परसेंट ये वैक्सीन काम कर जाएगी, सारी की सारी वैक्सीन। तो हम कुछ और टेक्निक से बना सकते हैं क्या जिससे इसकी एफिशिएंसी नाइन्टी परसेंट प्लस हो जाए? तो ऐसी एक टेक्निक है जिसको लेके साइंटिस्ट ऑप्टिमिस्टिक लग रहे हैं, बट अब तक तो ये हाइपोथेसिस है। इस, इस थियरी के मुताबिक क्या है कि कोरोना वायरस का स्ट्रक्चर आपने देखा होगा कई सारे पिक्चर्स में, एक बॉल होता है, उस बॉल के इर्द गिर्द कई सारे कांटे होते हैं, उन कांटों के छोर पे प्रोटीन्स के बॉल्स होते हैं छोटे छोटे। तो उन प्रोटीन बॉल्स को ब्रेक डाउन करके उन्हें नैनो पार्टिकल्स में कन्वर्ट करना, फिर वो एक एंटीजन के तौर पे काम में आ जाएंगे। उनसे बनी हुई एंटीबॉडीज़ एक लॉन्ग टर्म इम्यूनिटी प्रोवाइड करेगी और बहुत ही अच्छे से वो कोरोना वायरस को न्यूट्रलाइज करेगी, ऐसे बोला जा रहा है। देखते हैं ये प्रोजेक्ट भी कितना आगे जाएगा, टाइम के साथ सब समझ में ही आ जाएगा। बहरहाल आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में मुझे बताना भूलना नहीं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हो सके तो आपके सोशल मीडिया हैंडल्स पे भी इस वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। Till then bye bye. SMS भूलना नहीं। <laughs>